जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को kp study point YouTube channel पर। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं अगस्त 2021 यानी कि अगस्त महीने के लास्ट वीक तक डिफेंस जॉब के अंतर्गत जो जो Vacancy का फॉर्म अप्लाई होने वाला है उसके बारे में आपको बताएंगे। साथ ही साथ इसकी लास्ट डेट क्या है, एज लिमिट क्या है, हाइट क्या है और इसकी सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कंप्लीट जानकारी आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। जिसमें आपका फर्स्ट Vacancy है SSC GD, इसके बाद TA ARMY, एसएसबी और Airforce. तो कंप्लीट जानकारी आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। वीडियो में आप सभी लास्ट तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों सबसे फर्स्ट जो भर्ती है वह है कांस्टेबल जीडी यानी कि SSC Constable GD की भर्ती। और इस वीडियो में मैं आपको शॉर्ट में नोटिफिकेशन देने वाला हूं, यानी कि शॉर्ट में सभी जानकारी देने वाला हूं, क्योंकि ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूं, आप सभी को पता है। तो यहां पे बात करें कांस्टेबल जीडी की जो भर्ती है, इसकी फॉर्म जो है अप्लाई शुरू हो चुका है सत्रह सात दो हज़ार इक्कीस से और लास्ट डेट इकतीस अगस्त 2021 तक है, यानी कि इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस तक इसका फॉर्म अप्लाई होने वाला है। तो ये जो है आपका SSC GD का भर्ती है। और इसमें बात करें पोस्ट के बारे में तो पोस्ट भी आप सभी को बता देते हैं। इसमें जो आपका पोस्ट रहने वाला है पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पोस्ट, जिसमें मेल कैंडिडेट के लिए टोटल पोस्ट की बात करें तो बाईस हज़ार चार सौ चौबीस और वहीं फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो दो हज़ार आठ सौ सैंतालीस जो है टोटल आपका पोस्ट फीमेल के लिए है और टोटल Vacancy पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर है। इसके बाद यहाँ पे बात कर लेते हैं एज लिमिट के बारे में। तो एज आपका अठारह से तेईस वर्ष के बीच होना चाहिए। एक अगस्त 2021 के अकॉर्डिंग आपका एज काउंट किया जाएगा। एस सी एस टी को पाँच वर्ष का छूट और ओबीसी को तीन वर्ष का छूट आपको एज में देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे आप सभी को बता देते हैं कि जो ये भर्ती है इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशन के बारे में, और इसके ऊपर अगर आप फुल वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। यहाँ पे देखिए क्वालिफिकेशन दिया गया है, टेंथ पास मांगा गया है। मैट्रिकुलेशन जो है किसी भी बोर्ड से आप पास है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें किसी भी प्रकार की परसेंटेज की मांग नहीं किया गया है, केवल टेंथ पास होना चाहिए तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप सभी को बता दें कि जो ये भर्ती है इसमें अगर आप सभी एनसीसी किए हैं तो इसमें जो है आपको बेनिफिट मिल जाएगा बोनस मार्क्स के रूप में। तो अगर आप सभी के पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो। इसके बाद यहाँ पे बात करें एप्लीकेशन फ़ी की, तो सौ रुपया आपका एप्लीकेशन फ़ी है। और जो S C S T candidate है या एक सर्विसमैन है, ये सभी कैंडिडेट को जो है और वोमेन यानी कि फीमेल कैंडिडेट को एक भी रुपया नहीं लगेगा और जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपया रखा गया है।
यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में बताया गया है। लेकिन सबसे पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी SSC GD की तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए बेस्ट बुक परचेज करना चाहते हैं तो आप सभी चक्षु पब्लिकेशन का बुक परचेज कर लीजिए। ये एक कंप्लीट गाइड है और इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताए हैं। इसमें जो है आपको सभी सब्जेक्ट देखने को मिल जाएंगे, यानी कि SSC GD में जो प्रश्न पूछे जाते हैं जिस जिस चैप्टर से, वे सभी चैप्टर उसका सॉल्यूशन एंड आंसर भी आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ एक प्रैक्टिस सेट भी है चक्षु पब्लिकेशन का, उसे भी आप सभी परचेज कर सकते हैं। तो इन दोनों बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप सभी जाकर ऑनलाइन ऑर्डर कर दीजिए अगर अभी तक आपने परचेज नहीं किए हैं तो। या इसके अलावा आप सभी ऑफलाइन मार्केट से भी इस बुक को परचेज कर सकते हैं जो कि चक्षु पब्लिकेशन का है। इसके बाद यहाँ पे आप सभी को बता दें कि इसमें जो आपका स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की तो 100 क्वेश्चन 100 नंबर का रहेगा, 90 मिनट आपको टाइम दिया जाएगा। और इसके सिलेबस में आप सभी general intelligence and reasoning, GK GS और मैथ और English या Hindi में से कोई आपको एक लेना होगा। इसके बाद यहाँ पे निगेटिव मार्किंग 0.25 रहने वाला है। इसके अलावा यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं काफ़ी डिटेल्स बताया गया है। फिजिकल में आपको बता दें कि 5 किलोमीटर 24 मीटर में 24 मिनट में रनिंग होगा मेल के लिए और फीमेल के लिए 1.6 किलोमीटर साढ़े आठ मिनट में। अगर आप सभी लद्दाख रीजन से हैं तो आपके लिए रनिंग जो है अलग होने वाला है, 1.6 किलोमीटर साढ़े छः मिनट में और 800 मीटर 4 मिनट में। इसके बाद यहाँ पे हाइट की बात करें तो 170 सेंटीमीटर और फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। और अगर आप सभी नॉर्थ ईस्ट स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपको हाइट में छूट मिल जाएगा, या एसटी कैंडिडेट है ऑल इंडिया से तो एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो दोस्तों ये जो है SSC GD का कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी था जो मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आप सभी इसके ऊपर फुल वीडियो देखना चाहते हैं तो आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप सभी जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट Vacancy आप सभी को बता दें हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पोस्ट पर है एसएसबी के अंतर्गत, यानी कि एसएसबी यानी सशस्त्र सीमा बल के अंतर्गत हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पोस्ट पर भर्ती जारी किया गया है और इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन आप सभी देख रहे हैं। 115 जो है इसमें टोटल पोस्ट है, मेल एंड फीमेल दोनों इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। Vacancy काफ़ी अच्छा है, आप सभी फॉर्म अप्लाई जरूर कीजिएगा। यहाँ पे बात करें जो इसमें पे स्केल है 25,500 से शुरू होगा। यहाँ पे आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दिया गया है, यानी कि एलिजिबिलिटी कंडीशन के अंतर्गत एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट अगर आप पास है किसी भी बोर्ड से तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया के लिए है, यानी कि भारत के सभी स्टेट के लिए जो है ये Vacancy है। 18 से 25 वर्ष के बीच इसमें एज रखा गया है। 3 वर्ष आपको ओबीसी को छूट मिल जाएगा और 5 वर्ष जो है एससी एसटी कैंडिडेट को एज में आपको छूट देखने को मिलेगा। यहाँ पे बात करें तो 35 word per minute English typing और 30 word per minute Hindi typing skill test के अंतर्गत, यानी कि एग्जाम के बाद आपका स्किल टेस्ट लिया जाएगा जिसमें आपसे जो है टाइपिंग स्पीड मांगा जाएगा।
यहाँ पे बात करें इस भर्ती की एज रिलैक्सेशन की तो पाँच वर्ष एस सी, एस टी और ओबीसी को तीन वर्ष का छूट यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद आप सभी को बता देते हैं कि जो ये भर्ती है इसकी फिजिकल डिटेल के बारे में। तो यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट जानकारी और आपको बता दें, सौ रुपया इसका एप्लीकेशन फ़ी है general, EWS and OBC candidate के लिए, SC ST, ex serviceman and female candidate के लिए एक भी रुपया नहीं लगेगा, यानी कि फ्री है। इसके बाद यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं इसका जो है ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन है, इसे आप सभी डाउनलोड भी कर सकते हैं ऑफिशियली साइट से। 1.6 किलोमीटर रनिंग होगा 6 मिनट 30 सेकंड में मेल के लिए और फीमेल के लिए 800 मीटर रेस होगा 4 मिनट में। इसके बाद यहाँ पे आप सभी देखेंगे कि जो इसमें हाइट आपसे मांगा गया है मेल के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, फीमेल के लिए 155 सेंटीमीटर। अगर आप सभी सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश यानी कि सिंपली आपको बताएं तो नॉर्थ ईस्ट स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हैं, यानी कि उत्तरी पूर्व राज्य से बिलोंग करते हैं, तो आपको हाइट में छूट मिल जाएगा एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर मेल के लिए और फीमेल के लिए 150 सेंटीमीटर। इसके बाद यहाँ पे आप सभी देखेंगे काफ़ी सारे जानकारी दिया गया है, तो इसके ऊपर अगर आप फुल वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सभी जाकर देख सकते हैं। यहाँ पे बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट जानकारी के बारे में कि इसकी लास्ट डेट कब है। तो इसकी लास्ट डेट आप सभी को बता दें 22 अगस्त 2021 है। 22 अगस्त 2021 तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसकी ऑनलाइन अप्लाई जो है 24 जुलाई से शुरू हो चुका है, तो ये इसका लास्ट डेट आपका रहने वाला है। इसके बाद नेक्स्ट जो Vacancy है वह है टेरिटोरियल आर्मी की, यानी कि टेरिटोरियल आर्मी की तरफ से आपका Vacancy जारी कर दिया गया है और ये ऑफिसर पोस्ट की भर्ती है। आप सभी को बता दें ये ऑफिसर पोस्ट की भर्ती है और इसकी ऑनलाइन अप्लाई भी शुरू हो चुका है। यहाँ पे आप सभी को बता दें कि जो ये Vacancy है इसका फॉर्म जो है 19 अगस्त 2021 तक अप्लाई होने वाला है, यानी कि लास्ट डेट इसका 19 अगस्त 2021 है और 20 जुलाई से इसका फॉर्म अप्लाई शुरू हो चुका है। तो अगर आप सभी इस भर्ती में जाना चाहते हैं तो सबसे पहले इस भर्ती की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप सभी को बता देते हैं। तो यहाँ पे आप जो है मेल एंड फीमेल दोनों इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बात करें अगर एज लिमिट की तो 18 से 42 वर्ष के बीच एज है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो आपका एज लिमिट है काफ़ी ज़्यादा दिया गया है, यानी कि 18 से 42 वर्ष, जो कि काफ़ी ज़्यादा है, लगभग सभी स्टूडेंट का इतना एज होगा। तो आप सभी इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। और यहाँ पे 19 अगस्त 2021 के अकॉर्डिंग आपका एज काउंट किया जाएगा, यानी कि 19 अगस्त 2021 तक आपका 18 वर्ष मिनिमम होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे बात करें इस भर्ती की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो graduate from any recognised university, यानी कि अगर आप किसी भी बोर्ड से ग्रेजुएट है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप सभी को बता दें कि जो इसका रिटन एग्जाम होगा वह 26 सितंबर 2021 को लिया जाएगा।
और इसकी एग्जाम सेंटर भी यहाँ पे दिया गया है। जितने भी ये आप नाम देख रहे हैं इसमें से कोई भी एक सेंटर पर आपका एग्जाम हो सकता है। इसकी सिलेबस की बात करें तो रीजनिंग एंड मैथमेटिक्स की दो घंटा जो है टाइम मिलेगा और 100 क्वेश्चंस 100 नंबर के रहेंगे। इसके बाद जो आपका जीके एंड English का जो है होगा एग्जाम, जिसमें दो घंटा और समय मिलेगा, 100 क्वेश्चंस 100 नंबर के रहेंगे, दो पेपर लिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे सिलेबस के बारे में जानकारी दिया गया है, तो इसे आप सभी पढ़ सकते हैं। लिंक हम डिस्क्रिप्शन में आप सभी को दे देंगे इसे डाउनलोड करने के लिए। इसके बाद यहाँ पे फॉर्म आपका अप्लाई है 19 अगस्त 2021 तक होने वाला है। 20 जुलाई से इसकी ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो चुका है। इसके बाद यहाँ पे और काफ़ी सारे जानकारी दिया गया है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट जानकारी था वो मैंने आपको बताए हैं। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं। इसका जो आपका एग्जाम होगा वो भी दिया गया है। Type of exam objective OMR जो है आपका होने वाला है, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप जो है प्रश्न आपको इसमें पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे सिलेबस के बारे में दिया गया है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट जानकारी है कि आप जो है 19 अगस्त तक इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं join territorial army dot government dot in officially website पर जाकर। नेक्स्ट जो आपका Vacancy है वह है इंडियन Airforce के तरफ से ग्रुप सी पोस्ट पर, यानी कि भारतीय वायुसेना के तरफ से ग्रुप सी पोस्ट पर ये भर्ती है और ये टेंथ लेवल का भर्ती है। अगर आप सभी टेंथ पास है तो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बात करें सबसे पहले इस भर्ती के डिटेल्स के बारे में, तो देखिए यहाँ पे ये जो Vacancy है ये ऑफलाइन आपको फॉर्म अप्लाई करना है, यानी कि इसका फॉर्म जो है ऑफलाइन अप्लाई होने वाला है। और ये जो Vacancy है अलग अलग यूनिट में जारी किया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग एयर स्टेशन का नाम दिया गया है, यानी कि अलग अलग यूनिट का। तो आप इसमें से किसी भी यूनिट पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है, जो भी आपको अच्छा लगे उस यूनिट में जो है आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे आप सभी को बता दें कि जो पोस्ट आपका है यहाँ पे देखेंगे कि जैसे कि फर्स्ट जो है यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं इस यूनिट में जो है कुक मेस स्टाफ एमटीएस का पोस्ट है। इसके बाद इस यूनिट में जो है Hindi टाइपिस्ट एमटीएस का पोस्ट है। इसके बाद इस यूनिट में आप सभी देखेंगे यहाँ पे हाउसकीपिंग स्टाफ एमटीएस का है। तो इस तरह से आप सभी एक बार इस नोटिफिकेशन को देख लीजिएगा। और जो ये फॉर्म है आप सभी को बता देते हैं कि इस भर्ती के अंतर्गत आपका 18 से 25 वर्ष के बीच एज रखा गया है। तीन वर्ष का छूट ओबीसी को, पाँच वर्ष का छूट एससी एसटी को और फिजिकल हैंडीकैप्ड को दस वर्ष का छूट दिया गया है। यहाँ पे बात करें इस भर्ती के डिटेल्स के बारे में तो देखिए यहाँ पे अलग अलग पोस्ट की अलग अलग क्वालिफिकेशन रखा गया है। जैसे कि एलडीसी की बात करें तो ट्वेल्थ पास होना चाहिए और 35 वर्ड पर मिनट English में और 30 वर्ड तीस वर्ड पर मिनट Hindi में टाइपिंग स्पीड होना चाहिए। Hindi टाइपिस्ट के बारे में ट्वेल्थ पास है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप सभी को बता दें कि जो आपका एमटीएस का पोस्ट है टेंथ पास पर है, यानी कि matriculation, mess staff matriculation, housekeeping staff ये भी टेंथ पास पर है।
कारपेंटर भी टेंथ पास पर है, लेकिन साथ में साथ आईटीआई का इसमें सर्टिफिकेट मांगा गया है। कुक भी टेंथ पास पर है। तो आप सभी इसमें जो भी आपको अच्छा लगे पोस्ट, उस पोस्ट पर आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे मोड ऑफ सिलेक्शन के बारे में जानकारी दिया गया है और इसकी लास्ट डेट के बारे में आपको बता देते हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देख लीजिए इसका लास्ट डेट क्या है। तो लास्ट डेट आप सभी को बता दें, लास्ट डेट इसका 22 अगस्त 2021 है, यानी कि 22 अगस्त तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप सभी देखेंगे बताया गया है last date for receipt of application form is thirty day from the date of publication of this advertisement in employment newspaper. तो आपको बता दें कि जो ये नोटिफिकेशन आया था तेईस को आया था, यानी कि तेईस को ये नोटिफिकेशन, तेईस जुलाई को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया था। तो इसके अगले तीस दिन तक आप जोड़ सकते हैं, बाईस जो है आपका लास्ट डेट होगा क्योंकि ये एक तीसरा महीना है, आपको पता है। इसके बाद यहाँ पे जो ये Vacancy है इसका ऑफलाइन फॉर्म आपको अप्लाई करना है। कैसे अप्लाई करना है और इसे कहाँ पर भेजना है, अगर आप सभी ये जानना चाहते हैं तो इसका भी लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। और आपको भेजना कहाँ पर है आपको बता देते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया है अलग अलग यूनिट का एड्रेस दिया गया है, पोस्टल एड्रेस, तो उसमें से जो भी जिस भी यूनिट में आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं उसी एड्रेस पर आपको फॉर्म भेजना है। अगर आप सभी इसके बारे में कंप्लीट जानकारी जानना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप सभी जाइए, लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, वहां पर वीडियो देखकर आप सभी जो है इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इसके ऊपर मैं ऑलरेडी पहले वीडियो बना चुका हूँ। तो दोस्तों I hope आप सभी समझ गए होंगे। और मैंने आपको इस वीडियो में चार जो भर्ती था जो कि डिफेंस जॉब था, अगर आप सभी का सपना है भारतीय सेना में शामिल होने का तो ये चार Vacancy है। आप सभी कोई भी भर्ती पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और सभी Vacancy काफ़ी अच्छा है, आप सभी फॉर्म जरूर अप्लाई कीजिएगा। कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा और साथ ही साथ इंस्टाग्राम kp study point पर आप हमें फॉलो कर लीजिएगा। और इसके अलावा टेलीग्राम आईडी भी kp study point है, वहां पर आप ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहां पे जितने भी नोटिफिकेशन होते हैं वे मैं वहां पे पोस्ट कर देता हूं। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।